वाक़या याद आता है, हमारे एक रिश्तेदार हैं अमेरिका में, वो अमेरिका में थे तो उनकी नाक की हड्डी बढ़ गई थी ना, साइनस का प्रॉब्लम हो जाता है ना, तो वो हॉस्पिटल गए, वहीं अमेरिका में ही डॉक्टर ने कहा कि इसका ऑपरेशन होगा, नाक की हड्डी बढ़ती है ना, डॉक्टर ऑपरेशन कर, ENT specialist जो होते हैं, कहते हैं। मैंने कहा चलो भाई डॉक्टर कह रहा है ऑपरेशन होगा तो फिर होगा। तो वो डॉक्टर ने बहुत सारे डॉक्यूमेंट दे दिए कि इस पर आप साइन कर लें और कल ले जाएं आके ना। आम तौर पे मरीज़ लोग पढ़ते नहीं हैं कि लिखा हुआ क्या है, बस डॉक्टर जहाँ जहाँ साइन करवा ले लोग कर देते हैं। इन्होंने आके पूरे डॉक्यूमेंट पढ़ लिए, उसमें लिखा हुआ था कि ऑपरेशन के बाद डॉक्टर की कोई जिम्मेदारी नहीं है कि आपका जो साइनस का प्रॉब्लम है ये हल भी होता है कि नहीं होता, कोई इन्फेक्शन हो गया तो भी हम उसके ज़िम्मेदार नहीं हैं, कोई एलर्जी हो गई, मुस्तकिल ज़ुकाम की बीमारी लाहिक हो गई, हम इसके भी ज़िम्मेदार नहीं है। तो कोई जितनी भी मुमकिना बीमारियां थी ना, डॉक्टर ने पहले ही कह दिया था मैं किसी का ज़िम्मेदार नहीं हूँ। इन्होंने सारे डॉक्यूमेंट पढ़ने के बाद डॉक्टर साहब के पास गए, डॉक्टर साहब मैं किसी कसाई से कटवा लेता हूँ अपनी नाक, क्योंकि वो भी इनमें से किसी चीज़ का ज़िम्मेदार। बोलो भाई, भाई काटना ही है ना, तो डॉक्टर में और कसाई में यही तो फर्क होता है भाई, तुम जिम्मेदारी तो लो। ब्लीडिंग होना शुरू हुई, बंद नहीं हुई तो भी जिम्मेदार नहीं है। एक दफ़ा एक नाक की हड्डी के एक साहब ने ऑपरेशन करवाया, ब्लीडिंग हुई इतनी हुई कि वो बेचारे मर ही गए, वो इन्ना लिल्ला ही हो गया उसका। तो उन्होंने कहा, <laughs> अभी भी वो अल्हम्दुलिल्लाह ज़िंदा है, और ये उनका वाक़या भी 25-30 साल तो हो गए, उन्होंने फिर ऑपरेशन नहीं करवाया, अभी तक चल रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो वो डॉक्टर से कहने लगे कि मैं फिर किसी कसाई से ना कटवा लूँ नाक, भाई वो भी चापड़ लेके काट देगा, जिम्मेदार वो भी नहीं है, तो आप में और डॉक्टर कसाई में कोई फ़र्क है तो बताएं हमें। तो बात यही है कि एक आदमी ने कराटे सीखे, मास्टर है, ब्लैक बेल्ट है और पता नहीं क्या क्या अलकाबात लगे हुए हैं, लेकिन जहां लड़ना भी होता है तो वहां नहीं लड़ता। तो लोग कहते हैं भाई तुझ में और एक बैसाखी से चलने वाले माजूर शख्स में कोई फ़र्क नहीं है। तो ये भी बेएतदाली है या नहीं है? तो जिसे भी अल्लाह ने जो क्वालिटी दी है ना, जो सिफत दी है, किसी को अल्लाह ने इल्म में दूसरों से मुमताज़ किया। अब इल्म में बेएतदाली ये है कि आप खामखा में अपनी इल्म की धाक यूट्यूब पे आके बिठाते रहें और लोगों को नीचा दिखाते रहें कि वो भी गलत है, वो भी गलत है, वो भी गलत है, कीड़े निकालते रहें बैठ के सुबह शाम। ये ऐसा ही है जैसे कराटे का इल्म आ गया और कराटे सीख ली और सुबह शाम लोगों की हड्डियां तोड़ने के अलावा कोई काम इन मोहतरम का है ही नहीं। और बेएतदाली इल्म में ये है कि जहां बोलना चाहिए, जहां लोगों को गाइड करना चाहिए, वहां भी आप गाइड नहीं कर रहे।
तो ये बेतदाली है। तो जिसको भी अल्लाह ने जो क्वालिटी दी होती है, लोगों से मुमताज़ बनाया होता है, तो सबसे पहले अल्लाह का भी, फितरत का भी, लोगों का भी मुतालबा ये होता है कि ये इस मामले में एतदाल के रास्ते पर है या नहीं है। अगर एतदाल के रास्ते पर है, हटो बच्चों, बेहतरीन हो गया। नहीं है तो इसका मतलब क्या है? बेवकूफ़ है, अहमक है, गलत आदमी है ये। तो बिल्कुल इसी तरह याद रखो कि इंसान जो है ना, इंसान, ये बहुत अहम बात कर रहा हूं, अल्लाह करे खोपड़ी में उतर जाए ये बात, बहुत सारी गुमराहियों का हल इसमें है। इंसान जो दूसरी मखलूक पर मुमताज़ है ना, वो कराटे की वजह से नहीं है, या कि जिम जाता है, ये बॉडी अच्छी है। बॉडी तो मेरे भाई बैल की हमसे ज़्यादा अच्छी होती है, क्या ख्याल है? जबड़े जो है ना, जबड़े, ये मगरमच्छ के हमसे ज़्यादा अच्छे हैं। अगर आप कहते हो मैं जिम्नास्टिक की तरह छलांगे मारता हूँ, यूं करता हूँ मैं ये, तो फिर बंदर ये काम हमसे भी ज़्यादा अच्छा कर लेता है। लंगूर को देखो कैसे लटकता रहेगा ना, हम वहां तक पहुंच ही नहीं सकते, कितनी भी मेहनत कर लें, लंगूर नहीं बन सकते हम, और अल्लाह बनाए भी नहीं हम में से किसी को। तो वो लंगूर से एक छोटा सा चुटकुला याद आ जाता है, वो कई दफ़ा सुना चुका हूँ, लेकिन वो बस हमारे हज़रत से मोहब्बत है ना, तो जब भी तज़किरा आता है तो हज़रत का कोई ना कोई वाक़या। वो हज़रत फरमाते थे, मेरे बड़े भाई के पास एक शख्स आया, उसको वहम की बीमारी हो गई थी कि मैं बंदर बन गया हूँ। कहते नहीं कितने नफ्सियाती डॉक्टरों के पास जा चुका था, यार मुझे शुबा हो गया मैं बंदर हूँ, मैं बंदर हूँ। बहुत एक डॉक्टर के पास गया ना कि मैं बंदर हूँ, तो डॉक्टर ने कहा पंखे से उतरोगे तो बताऊँगा ना कि इलाज करूँगा मैं, ऊपर से तो नीचे आओ। तो वो तो हमारे हज़रत के पास आया, हज़रत के बड़े भाई के पास, कि मुझे पता नहीं शुबा हो गया। उन्होंने कहा तुम हाथ लगा के देख लिया करो दुम है या नहीं है। कहते हैं उसके बाद वो अल्हम्दुलिल्लाह किसी और के पास कभी भी नहीं गया, किसी के पास भी नहीं गया, उसको ये वहम दूर हो गया। तो छलांगे मारना जिम्नास्टिक की, जैसे वो कर रहे होते हैं जिम्नास्टिक वाले, ठीक है करते हैं, बहुत क्वालिटी है यार, घूम जाते हो, लेकिन बंदर की तरह बोलो नहीं हो सकता। तो इंसान को जो अल्लाह ने मुमताज़ बनाया, जो सबसे अलग थलग बनाया, वो किस चीज़ में? अक़ल में। इस जैसी ज़हानत और अक़ल अल्लाह ने किसी को बोलो नहीं दी है, ऐसी खोपड़ी अल्लाह ने किसी को नहीं दी है। इस चीज़ में इंसान मुमताज़ है। तो मैंने आपसे अर्ज़ किया कि जो क्वालिटी जिसको दी जाती है ना, लोगों का भी मुतालबा होता है, फितरत का भी मुतालबा होता है कि ये इसमें क्या करे, एतदाल से काम ले। अगर वो उसमें एतदाल से काम नहीं ले रहा तो हर शख्स की ख्वाहिश होती है कि ये क्वालिटी, ये सिफत इससे छिन जानी चाहिए, ये इसके लायक नहीं है, ये गलत आदमी के हाथ में ये चीज़ आ गई है।
तो बिल्कुल इसी तरह याद रखो, इंसान को तो अल्लाह ने मुमताज़ ही अक़ल की वजह से किया है। तो इससे सबसे पहला अल्लाह का मुतालबा यह है कि ये अक़ल इस्तेमाल करने में एतदाल के रास्ते को ना छोड़े। अक़ल का गैर ज़रूरी इस्तेमाल ये भी गलत, और जहां अक़ल इस्तेमाल करनी है वहां भी नहीं कर रहा, ये भी गलत। जैसे एक आदमी को कराटे आते हैं ना, वो जहां नहीं इस्तेमाल करना हड्डियां तोड़ रहा है बिला वजह, ये भी गलत है। और बिल्कुल ही हाथ पे हाथ रख के बैठा हुआ है, किसी को कुछ कहता ही नहीं है, तो ये भी क्या है, गलत है ना। तो हमारे यहां बड़ा मसला ये है, जो मुल्हिद लोग हैं ना, जो मुनकिर हैं, जो लिबरल लोग हैं, ये अकल का इस्तेमाल वहां भी करते हैं जहां अकल की रसाई है नहीं। ये गैर ज़रूरी इस्तेमाल करने, ये अपने आप को इतना फंटर समझते हैं, इतना ज़हीन समझते हैं, ये कहते हैं कि दुनिया का हर मसला हमारी अकल हल कर देगी, हमारी अकल के पास हर बात का जवाब है। हालांकि ऐसा है नहीं। लामहदूद सलाहियतें अल्लाह ने किसी की पैदा नहीं की हैं, हर चीज़ अकल बता नहीं सकती। और जो हमारे दीनदार लोग हैं, इनमें एक ऐसा फॉल्ट पैदा हो जाता है, सब में नहीं, आप लोगों के अलावा की बात कर रहा हूं, जहां खोपड़ी इस्तेमाल करनी भी चाहिए ये वहां भी इस्तेमाल नहीं कर रहे होते। कहते हैं हजरत जी ने मना किया, यहां हजरत जी ने बोलो भाई मना किया, अकीदत हो गई है तो अब हजरत जी फेंकते रहे जलसे में बैठ के, बयान में फेंकते रहे बैठ के, लपेटते रहो बैठ के बस। वो वाकया सुनाया था ना लपेटने वाला, ओ भाई पुराना हो गया, छोड़ो, अब बार बार के वाकयात बहुत आ जाते हैं फिर। तो हजरत जी ने चूंकि इरशाद फरमाया, कितनी गलत बात कर रहे हो, पीरो मुर्शिद ने कह दिया ये, तो बस पीरो मुर्शिद तो गलत हो नहीं सकते। नमाज नहीं पढ़ रहे वो पीरो मुर्शिद, पीरो मुर्शिद की दाढ़ी नहीं है माशाअल्लाह, लेकिन इश्क रसूल में एक नंबर तोला जा रहा है जनाब सोने और चांदी में, हालांकि दाढ़ी नहीं है। तो भाई अगर नबी से इतना इश्क है तो दाढ़ी क्यों नहीं रख लेते यार? दाढ़ी नहीं रखेंगे। वो माइकल जैक्सन ज़्यादा अच्छा लगता है उनको देखने में यार, थोड़ा सा बनना वैसे है। मैं नहीं कह रहा कि ये कोई बुरा आदमी है या इसके दिल में पैगंबर से नफरत है, माज़ अल्लाह, ये इल्ज़ाम नहीं लगा रहा, लेकिन आपने भी तो कितने ऊंचे मकामात पे पहुंचा दिया ना भाई, थोड़ा सा नीचे ले आओ। नात ख्वानों को देखो आप, बहुत सारे नात ख्वान सुबह शाम नबी की याद में पढ़ पढ़ के आंसुओं से रो रहे हैं, रो रहे हैं। वो भाई इतना रोने की टेंशन की ज़रूरत नहीं है, अपने अमल को ठीक कर लो। पैसे जो आपने लिए हुए वापस कर दो। वसीम भाई से जो पैसे लिए हुए वो क्या कर दो वापस, वो नहीं करेगा वापस। सब नात ख्वान नहीं भाई, किसी पे कोई मुतय्यन शख्स मुराद नहीं है, लेकिन हमने देखे हैं ओ भाई तू कर्जा वापस कर यार, कब से लेके बैठा हुआ है, पैसे पैसे दे मेरे। ना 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 ना, प्रोग्राम में जाना है, नाते रसूल मकबूल पढ़नी और रोएगा वहां जाके। मार्केट में चल रहा है कि नहीं चल रहा है? मैं अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे आंसुओं से कभी भी अल्हम्दुलिल्लाह पहले भी कभी मुतासिर नहीं हुआ था, अब भी नहीं होता। एक साहब थे, फजर की नमाज में 15-15 दिन मार्केट से शार्ट रहते थे। वो थे बहुत बड़े बुजुर्ग, या तो चलो कोई शरी उज़र होना, लेकिन वो नहीं होते थे, आते ही नहीं थे ना। अब खलीफा भी थे, वो बुज़ुर्ग भी थे, तो एक नमाजी चमट गया उनको <laughs> यार एक दिन होता है, दो दिन होता है, ये फजर की नमाज जैसे दूसरे मुसलमानों पर है, आप पर भी तो है ना। हर मस्जिद में ना एक टेंशन लाजमी याद रखो होती है इमाम के लिए, वो इमाम को देख रहा होता है ये इंसान का बच्चा बन के चल रहा है कि नहीं चल रहा। हर मस्जिद में अल्लाह ने एक टेंशन कम अज़ कम पैदा की होती है, और वो सही होती है सेहत के लिए, सब वो ज़रूरी होती है। तो वो चिपक गए कि भाई या तो कोई बीमारी है तो ये बोल, तो हम थोड़ी पूछ रहे हैं कि आपको कोई बीमारी, बस बता दो यार कोई शरी उज़र है, हम फ़र्ज़ कर लेंगे, कुछ तो बोलो, नहीं तो ये बेवकूफ़ हैं जो <laughs> इतने लोग हैं ये नमाज़ पढ़ने आ रहे हैं। वही है ना, एक देहाती का बैल आ गया मस्जिद में, इमाम साहब ने डंडे से मारना शुरू किया, तो देहाती कहने लगा इमाम साहब बेज़बान जानवर है, बेअकल है, कभी मुझे देखा आपने मस्जिद में, बिला वजह इसको कूट रहे हो पकड़ के। <laughs> तो वो जो पीछे पड़ गए वो मुख्तदी साहब के आते क्यों, नमाज क्यों नहीं पढ़ते भाई? तो वो साहब कहने लगे मैं तुम्हारे ख़िलाफ़ उल्टे हाथ से बद्दुआएं करूँगा रात को उठ के ना नमाजी से। तो वो नमाजी का कॉन्फिडेंस मुझे पसंद आया। वो नमाजी कहने लगा मैंने कहा उल्टे लटक के भी करो मुझ पे नहीं लगेगी बद्दुआ, <laughs> इन चीज़ों से मैं मुतासिर, बोलो भाई नहीं, नमाज पढ़ो नमाज। तो अमल अमल देखो, अगर कोई गलती भी है ना तो अल्लाह ने बड़े ऑप्शन रखे हैं भाई, सुधरने की कोशिश कर लो, तौबा कर लो, लेकिन गलती को ना गलती माना जा रहा है ना उसको छोड़ने की कोशिश की जा रही है, लेबल हटाने के लिए तैयार नहीं है। लेबल लग गया बस नेक आदमी का, ये चिपका रहेगा क़यामत तक आपके साथ। बीबी तमीज़ा का वुज़ू सुना है? बीबी तमीज़ा वुज़ू के बगैर वुज़ू नहीं आती थी उसको ना, तो मस्जिद के इमाम ने बीबी तमीज़ा को कहा कि तू नमाज क्यों नहीं पढ़ती है? उसने कहा कि मुझे वुज़ू करना नहीं आता। तो इमाम साहब ने अपने सामने उसको वुज़ू कराया और नमाज़ पढ़ाई। उसने कहा ज़बरदस्त। इमाम साहब ने कहा मैं सफ़र में जा रहा हूँ, वापसी पे तुझसे फिर पूछूंगा नमाज़ पढ़ती है कि नहीं पढ़ती। इमाम साहब आए 8-10 साल के बाद, उस दौरान बीबी तमीज़ा की शादी भी हो गई, बच्चे भी हो गए माशाअल्लाह। इमाम साहब ने कहा हाँ भाई नमाज़ पढ़ती है? उसने कहा अल्हम्दुलिल्लाह 10 साल में से पाबंदी से पढ़ रही हूँ। उन्होंने कहा वुज़ू? कह रहे वुज़ू तो आप करा के चले गए थे।
तो हमारे हज़रत फरमाया करते थे, जैसे बीबी तमीज़ा का वुज़ू, शादी भी हो गई और 10 बच्चे भी हो गए, नहीं टूटा, तो ऐसे ही बाज़ लोगों का तकवा कुछ भी हो जाए वो टूटता नहीं है, चाहे वो नमाज पढ़े या ना पढ़े, उनका तकवा नहीं टूटता, वो इश्क़ रसूल फिर भी रहेगा उनमें, इंस्टॉल हो गए सॉफ्टवेयर इश्क़ रसूल के। तो जो करने का काम है मेरे भाई, वो क्यों नहीं करते? थोड़ा अमल कर लो पाबंदी के साथ, फ़राइज़ वाजिबात पूरे कर लो, अल्लाह आपसे ज़्यादा का सवाल नहीं करेगा। मोटे मोटे अहकाम, और अगर कोई गुनाह हो रहा है तो तौबा करो अल्लाह के सामने, छोड़ने की कोशिश करो उसको, ट्रैक तो सही करो ना, आदमी सही ट्रैक पे आ जाए, उसको पता तो चले कि सही क्या है गलत क्या है।